Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. इस महामंत्र के Kirtan से उत्पन्न हुई अप्राकृत प्रतिध्वनि हमारी अप्राकृत चेतना को जागने के लिए अत्युत्कृष्ट विधि है। जीवात्मा के रूप से हम सभी Krishna भावनाश्रित है, परंतु अनादिकाल से जड़ पदार्थ की संपर्क में रहने का कारण हमारी चेतना भौतिक वातावरण द्वारा अशुद्ध हो गई है। इस भौतिक वातावरण को माया कहते हैं। माया का अर्थ है वो जो नहीं है। अब हमें देखना है कि ये माया किस प्रकार की है। माया ये है कि हम सभी भौतिक प्रकृति पर स्थापित करना चाहते हैं, चाहते हैं, जबकि वास्तव में हम सभी अपूर्व रूप से उसके कठोर नियम की जकड़ में है। जब एक नौकर अपने सर्वशक्तिमान स्वामी को नकल करना चाहता है तो ये माया का प्रभाव है। इस भौतिक प्रकृति के भंडार का उपयोग करने के लिए सतत श्रमशील है, परंतु वास्तव में हम उसकी जटिलता में अधिक से अधिक आबद्ध होते चले जा रहे हैं। Krishna भावना मस्तिष्क पर बनावटी दबाव नहीं है। ये चेतनता, ये भावना जीवात्मा की स्वाभाविक प्रारंभिक शक्ति है। जब इस मंत्र के Kirtan से उत्पन्न अप्राकृत प्रतिध्वनि को सुनते हैं तो हमारी ये चेतनता सुप्तावस्था छोड़कर जगती है। कलियुग के लिए ध्यानी ध्यान की ये सरलतम विधि है, फलदायक मानी गई है। अपने व्यक्तिगत अनुभव से भी कोई जान सकता है कि महामंत्र के Kirtan से आध्यात्मिक स्तर से अति हुई अप्राकृत भावोन्माद की अनुभूति होती है। आरंभ में सभी प्रकार की अप्राकृत भावोन्माद की स्थिति नहीं हो सकती है। भगवान के शब्द शुद्ध भक्त द्वारा गया, भगवान की शुद्ध भक्त द्वारा गया जाता है तो सुनने वाली पर इसका बड़ा प्रभाव बढ़ता है। अतः तात्कालिक परिणाम के लिए इसे प्रभु के पवित्र भक्त से सुनना चाहिए। जो भगवान के भक्त नहीं है उनके मुख से Kirtan नहीं सुनना चाहिए। दूध जैसे जहरील सर्प छू दिया है तो विषैला हो जाता है। शब्द हरा द्वारा प्रभु की शक्ति को संबंधित किया जाता है। Krishna एवं राम शब्दों से स्वयं प्रभु को संबंधित किया जाता है। Krishna एवं राम परम आनंद है और हरा प्रभु की परम आनंदमयी शक्ति है। प्रभु की ये आनंदमयी शक्ति हमें उनके पास ले जाने में सहायक होती है। भौतिक शक्ति माया भी प्रभु की विविध शक्तियों में से एक है। हम जीवधारी भी प्रभु की तटस्था शक्ति है। जीवात्मा भौतिक शक्ति से विशिष्ट होते हैं। पराशक्ति का अपराशक्ति से संपर्क निरुद्ध परिस्थिति उत्पन्न करता है, परंतु पराशक्ति का तथा तटस्था शक्ति का संयोग प्रसन्नतापूर्ण सामान्य परिस्थिति उत्पन्न करता है। हरा, Krishna, स्वयं राम, ये तीन शब्द महामंत्र के अपराकृत बीज मंत्र है। Kirtan प्रभु तथा उनकी शक्ति और बद्ध आत्मा की हरा, Krishna एवं राम, ये तीन शब्द महामंत्र के अपराकृत बीज मंत्र है। Kirtan प्रभु तथा उनकी शक्ति को बद्ध आत्मा की रक्षा करने के लिए एक आध्यात्मिक पुकार है। Kirtan उस बच्चे को रोदन जैसा है जो अपनी माँ की उपस्थिति चाहता है। माता हर भक्तों को पिता भगवान के पास ले जाती है और तब प्रभु श्रद्धा एवं विश्वास के साथ Kirtan करने वाले भक्त को सम्मुख स्वयं उपस्थित होते हैं।